Hi friends, welcome to ITI gold technical channel में आपका स्वागत है। ITI से related video, vacancies information, GK science and current affair की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के बटन को ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊँ वो सबसे पहले आपके पास पहुँचे और आप उसे देखें। यदि सेशन अच्छा लगता है, सेशन से कुछ जानकारी मिलती है तो आप इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। आज मैं आपके लिए बहुत ही बड़ी जानकारी लेकर आया हूँ। यह एक वैकेंसी संबंधी जानकारी है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करिए। कई फॉर्म हम हमें पता नहीं चलता है और वैकेंसी आके चली जाती है, इसलिए मैंने सोचा कि आपके लिए यह वीडियो बना दूँ और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उन्हें इस वैकेंसी के बारे में पता चले। और बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, बहुत ही अच्छी जॉब है, आप इस फॉर्म को ज़रूर भरिए यदि आप इसके लिए एलिजिबल हो तो। चलिए मैं इस वैकेंसी की जानकारी दे देता हूँ आपको। तो यह वैकेंसी है एसएससी दिल्ली पुलिस, यानी एसआई दिल्ली पुलिस की ये वैकेंसी है। Delhi police and central armed police force examination 2020। बहुत ही अच्छी वैकेंसी, आप यदि इसके लिए एलिजिबल हो तो आप ज़रूर भरिए। इसमें मैं कुछ ज़रूरी डेट बता देता हूँ। इसमें आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की तारीख है सत्रह छः दो हज़ार बीस, यानी सत्रह जून 2020 से लेकर सोलह जुलाई 2020 तक आप फॉर्म भर सकते हो। और आपको सोलह जुलाई 2020 तक के ही लास्ट रिसिप्ट, एप्लीकेशन की रिसिप्ट मिल सकती है। और आप इसमें ऑनलाइन फ़ीस जमा कर सकते हो अठारह जुलाई तक। कब तक? दो दिन का एक्स्ट्रा टाइम दिया है फ़ीस भरने के लिए। कब तक? अठारह जुलाई तक। और ऑफलाइन यदि भर रहे हो तो इसमें बीस जुलाई तक भर सकते हो। और यदि आप ऑफलाइन भर रहे हो तो उसमें बैंक का चालान लगाना पड़ेगा और चालान लगेगा सिर्फ एसबीआई बैंक का। चालान भरने के लिए आपको बाईस जुलाई तक का टाइम दिया है। बीस जुलाई तक ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं और ऑफलाइन आप पेमेंट करना चाहते हैं तो बाईस जुलाई तक ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं। और पेपर होगा dates of computer based examination, जो हमारे अभी लगभग सभी एग्ज़ाम आजकल ऑनलाइन होते हैं, उसी तरीके से यह एग्ज़ाम भी ऑनलाइन कंप्यूटर के ऊपर ही होगा। इसमें दो पेपर होंगे, एक सी बी टी वन और एक सी बी टी टू, यानी पेपर वन और पेपर टू। तो पेपर वन होगा इसमें उनतीस सितंबर से लेकर पाँच अक्टूबर 2020 के बीच। उनतीस नौ दो हज़ार बीस से लेकर पाँच दस दो हज़ार बीस तक पहला पेपर होगा। और दूसरा पेपर होगा वह भी कंप्यूटर बेस्ड ही होगा, यानी ऑनलाइन होगा। वह होगा एक जनवरी 2021 को। कब? एक जनवरी 2021 को। चलिए आगे जानकारी मैं आपको बता देता हूँ। यह पोस्ट कौन सी कौन सी है? तो पोस्ट है sub inspector GD in CAPF, यानी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स। इसमें बताया गया है कि पेमेंट कितनी मिल सकती है। उसमें पेमेंट मिलेगी पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक यह पेमेंट मिलेगी ग्रुप बी के लिए। और जो ग्रुप सी का एसआई यानी मेल फीमेल दोनों के लिए है, यह ग्रुप सी का जो फॉर्म भरेंगे उनके लिए है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ, मतलब दोनों में पेमेंट सेम है। और वैकेंसीज, आगे वैकेंसीज़ की जानकारी दी गई है, हम वैकेंसीज़ की जानकारी देख लेते हैं। इसमें sub inspector ex in Delhi police male, male के लिए इसमें general, E W S, O B C, S C यानी शेड्यूल कास्ट, एस टी यानी शेड्यूल्ड शेड्यूल्ड ट्रिबल कास्ट और टोटल, यानी इसमें सभी जानकारी दी है। आप कैटेगरी वाइज इसमें देख सकते हो कि आपकी कौन सी कैटेगरी है और कितनी सीट है। मैं इसकी पीडीएफ फाइल की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर ज़रूर देखिए। और मैं रोज़ का करंट अफेयर की क्लास लेता हूं, तो आप करंट अफेयर का क्वेश्चन ज़रूर पढ़िए ताकि इस एग्ज़ाम में काम आए। और ITI भी पढ़ाता हूं, तो आप करंट अफेयर का क्वेश्चन रोज़ के मैं दस से बारह क्वेश्चन कराता हूं, आप वह ज़रूर देखें ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छे से हो सके। और नेक्स्ट है कि sub inspector Delhi police female के लिए, उनके लिए भी यह पोस्ट दिखाई गई है, general, E W S, O B C, S C, S T की, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। मैं इसकी पीडीएफ फाइल की लिंक दे दूँगा, वहाँ से देख लीजिए। नेक्स्ट है इसमें sub inspector GD in central armed police force, इसमें भी दी गई है जनरल, ईडब्ल्यूएस और OBC, ST, SC, ST के लिए। टोटल पोस्ट है इसमें तेरह हज़ार पंचानवे। इसमें पोस्ट है सीआरपीएफ है, बीएसएफ है, आईटीबीपी है, सीआईएसएफ है, एसएसबी है, तो इन सभी के लिए हैं। तो आप इसमें देख सकते हो और आराम से इस फॉर्म को ज़रूर भरिएगा जिनका भी ग्रेजुएशन है, इसमें क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएशन मांगा गया है। तो तेरह हज़ार पंचानवे इसमें पोस्ट है। चलिए नेक्स्ट है इसमें, नेक्स्ट है इसमें एज लिमिट। एज लिमिट मांगी गई है इसमें बीस से पच्चीस साल के लिए, कि जिनकी उम्र बीस से पच्चीस के बीच में वह इस फॉर्म को भर सकते हैं, यानी दो एक उन्नीस सौ छियानवे से लेकर एक एक दो हज़ार एक इस बीच के व्यक्ति ही इसका फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, एससी और एसटी के लिए पाँच वर्ष का है और ओबीसी के लिए तीन वर्ष का है और ईएसएम यानी एक्स सर्विसमैन के लिए तीन वर्ष का एज रिलैक्सेशन दिया है, यानी एज आयु में छूट दी गई है। आप इस के द्वारा भी फॉर्म भर सकते हैं। और यदि आपको इस फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मैं इसके भी GK की सीरीज़ भी चलाऊंगा, आप उसे भी ज़रूर पढ़िएगा, ट्रिक के साथ पढ़ाऊंगा, वह भी आप ज़रूर पढ़िएगा। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए यदि आप चैनल पर नए हो तो। चलिए नेक्स्ट जानकारी दे देता हूँ। यदि आपको फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत होती है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। नेक्स्ट है इसमें आप क्वालिफिकेशन, तो क्वालि एजुकेशन में है कि आपका एक एक दो हज़ार इक्कीस तक फाइनल ईयर कंप्लीट होना चाहिए, यानी बी ए बी एस सी जो भी है आपका वह कंप्लीट होना चाहिए। यदि किसी का रनिंग है या यदि दो हज़ार इक्कीस तक कंप्लीट हो जाएगा तो वह भी इस फॉर्म को भर सकता है।
तो आप देख लीजिएगा कि आपका कैसे है। यदि और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों में। फॉर्म भरने के लिए एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर आप फॉर्म भर सकते हैं। और यदि फॉर्म भरने में कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके जरूर। अब देख लेते हैं कि फ़ीस कितनी लग रही है। तो एप्लीकेशन फ़ीस लग रही है इसमें सौ रुपये और एस टी एस सी और वुमेन यानी लड़कियों को कुछ भी फ़ीस नहीं लगेगी। और फ़ीस जमा करने के लिए इसमें भीम यूपीआई और net banking, Visa, master card, metro card, RuPay card, credit card, debit card, किसी भी तरीके से आप फ़ीस भर सकते हो। और यदि चालान के द्वारा भर रहे हो तो एसबीआई ब्रांच का ही चालान कटेगा और कोई दूसरी बैंक का चालान नहीं कटेगा, यह विशेष तौर पर आप ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है। और ऑनलाइन फ़ीस जमा करने की लास्ट तारीख है इसमें अठारह सात दो हज़ार बीस यानी अठारह जुलाई दो हज़ार बीस तक। और ऑफलाइन फ़ीस जमा करने की यानी चालान जमा करने की है इसमें बाईस सात दो हज़ार बीस यानी बाईस जुलाई दो हज़ार बीस तक लास्ट है। आगे इसमें सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन यानी आप कौन से सेंटर से एग्ज़ाम देना चाहोगे, यह आप इसमें सेंटर चूज़ कर सकते हो आसानी से। सभी जगह का इसमें सेंटर दिया गया है, आप देख सकते हैं। बेंगलुरु, बिहार, रांची, इस तरीके से सभी है। दिल्ली, एनसीआर, ईटानगर, हैदराबाद, अहमदाबाद, भोपाल, जम्मू, लेह, लद्दाख, सभी जगह के दिए गए हैं। आप देख सकते हो कि आपको कहाँ का भरना है। और इसमें आगे दिया है सिलेबस कि सिलेबस कौन सा कौन सा कितना आएगा। तो इसमें जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग यानी रीजनिंग आएगा इसमें पचास नंबर के पचास क्वेश्चन, यानी एक नंबर पर एक क्वेश्चन पर एक नंबर रहेगा। क्या एक क्वेश्चन पर एक नंबर। तो इसमें रीजनिंग आएंगी पचास क्वेश्चन पचास नंबर के। और फिर आएगा जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस यानी करंट अफेयर और जनरल अवेयरनेस यानी GK आएगा इसमें पचास क्वेश्चन आएंगे, ये भी पचास नंबर के। और इसके बाद में आएगा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथ्स आएगी इसमें पचास नंबर, ये पचास क्वेश्चन और पचासी नंबर के। और उसके बाद में आएगा इसमें क्या इंग्लिश, इंग्लिश रहेगी कंवर्सेशन, यह भी पचास क्वेश्चन आएंगे पचास नंबर के। यह फर्स्ट पेपर रहेगा और फर्स्ट पेपर में टाइम दिया जाएगा आपको दो सौ क्वेश्चन करने के लिए दो घंटे का, यानी एक सौ बीस मिनट का आपको पूरा पूरा टाइम दिया जाएगा। एक सौ बीस मिनट में यह पेपर कंप्लीट करना है। और इस पेपर को जो भी क्वालिफाई करता है, क्वालिफाई करने के बाद में आपका फिजिकल टेस्ट होगा। क्या होगा? फिजिकल टेस्ट होगा। और फिजिकल टेस्ट होने के बाद में आप सेकंड पेपर दे पाओगे। तो सेकंड पेपर देने के लिए सेकंड पेपर की डेट है एक तीन दो हज़ार इक्कीस। सॉरी, मैंने फर्स्ट पेपर की डेट तो वैसे एक बार बता दी थी और एक बार बता देता हूँ, उनतीस सितंबर से लेकर पाँच अक्टूबर तक फर्स्ट पेपर होगा और सेकेंड पेपर एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस। तो आप सेकेंड पेपर तभी दे पाओगे जब आप फर्स्ट पेपर में क्वालिफाई हो और फिजिकल में क्वालिफाई हो। तो इसमें यह पूरा इंग्लिश में रहेगा और दो सौ क्वेश्चन रहेंगे और दो सौ क्वेश्चन यह भी एक नंबर का एक क्वेश्चन है तो दो सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के रहेंगे। और यह इसमें भी एक सौ बीस मिनट का टाइम रहेगा। कितना? एक सौ बीस मिनट का।
तो आप देख सकते हो। और इसमें आगे दिया गया है कि एनसीसी यदि किसी के पास सर्टिफिकेट है तो उन्हें भी मार्क्स बोनस मार्क्स दिए जाएंगे। तो एनसीसी सी सर्टिफिकेट में दस मार्क्स दिए जाएंगे यानी पाँच परसेंट, और एनसीसी बी सर्टिफिकेट में तीन परसेंट यानी छः मार्क्स बोनस के तौर पर दिए जाएंगे। और एनसीसी ए सर्टिफिकेट में चार मार्क्स यानी दो प्रतिशत या दो परसेंट दिए जाएंगे, यानी कि इतने मार्क्स की इन्हें छूट मिलेगी। यदि आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो आप वह भी लगा सकते हैं। इसके बाद में इन्होंने नीचे सिलेबस भी बता रखा है, आप देख सकते हो। यह सिलेबस, यह पूरी पीडीएफ फाइल की लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा ताकि आप आसानी से इस फॉर्म को फिल कर सकते हो और पढ़ाई कर सकते हो। मैंने आपको लगभग सारी जानकारी दे दी है। यदि कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और सेशन कैसा लगा। और अब इसमें देख लेते हैं फिजिकल टेस्ट के लिए क्या बोला गया है। मेल कैंडिडेट के लिए है एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट लगेगी और सीना लगेगा अस्सी सेंटीमीटर और सीना फुलाकर पचासी सेंटीमीटर यानी पचासी सेंटीमीटर लगेगा। और इसमें कुछ एरिया के लिए छूट दी गई है वहाँ के कैंडिडेट के लिए, तो वहाँ के कैंडिडेट के लिए हाइट लगेगी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और सीना लगेगा अस्सी सेंटीमीटर और पचासी सेंटीमीटर। और फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ बासठ दशमलव पाँच, एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर हाइट लगेगी और सतहत्तर, सॉरी ये फीमेल नहीं, ये एसटी के लिए, एसटी को लगेगा एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर हाइट और सतहत्तर सेंटीमीटर का सीना और सीना फुला कर लगेगा बयासी सेंटीमीटर। इसमें फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट लगेगी और जो एसटी कास्ट की लड़कियां हैं या गर्ल्स हैं उन्हें एक सौ चौवन सेंटीमीटर की ही हाइट लगेगी। तो इस तरीके से यह फॉर्म आप भर सकते हो। नीचे दिया गया इसमें फॉर मेल कैंडिडेट, इसमें दौड़ जो रनिंग होगी उसकी भी जानकारी दी है। सौ मीटर सोलह सेकंड में पूरी करना है, एक दशमलव छः किलोमीटर यानी सोलह सौ मीटर छः दशमलव पाँच मिनट में पूरी करनी है। और लॉन्ग जंप है तीन दशमलव छः पाँच मीटर, यह तीन चांस में पूरी करनी है। और हाई जंप है एक दशमलव दो मीटर, यह भी तीन चांस में पूरी करनी है। और शॉर्ट पुट यह चार दशमलव पाँच मीटर का होगा, यह भी तीन चांस में पूरा करना है। और for male candidate sorry female candidate के लिए है सौ मीटर रेस अठारह सेकेंड में है और आठ सौ मीटर की रेस है चार मिनट में। और लॉन्ग जंप है दो दशमलव सात मीटर, इसमें भी तीन चांस दिए जाएंगे। और हाई जंप है जीरो दशमलव नौ मीटर, जिसमें भी तीन चांस में आपको क्लियर करना है। तो यह वैकेंसी को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसे आप ज़रूर भरिएगा।
और मैं करंट अफेयर भी पढ़ाता हूँ, तो आप करंट अफेयर की क्लास डेली क्लास रोज़ देखिएगा। चलिए थैंक यू. और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको यह जानकारी कैसी लगी और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जो व्यक्ति फॉर्म भरे उन्हें कोई प्रॉब्लम ना जाए। मैंने इस वीडियो में लगभग पूरी जानकारी देने की कोशिश की है, यदि कोई मिस हो गई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या मिस हुआ है। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के बटन को ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊँ वो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। यदि आप चैनल सेशन अच्छा लगा है या सेशन से जानकारी मिलती है तो इसे लाइक एंड शेयर कीजिए, दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you watching for my video. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। और जो भी इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है फॉर्म ज़रूर भरिएगा। Thank you.